जय हिंद। हमने पिछले क्लास में wind topography में कुछ बातें को क्लियर कर दिया था, जैसे कि लोयस, मरुस्थल, घर्षण, अपघर्षण, सन्निघर्षण, छत्रक शिला, इंसलबर्ग, ज्यूगेन और जालीदार शिला, इन सबको हमने क्लियर कर दिया था। लेकिन आज की क्लास में कुछ एक्स्ट्रा भी बताएंगे, लेकिन साथ साथ इनको भी लेकर चलेंगे। इनके बारे में कुछ कुछ चीज़ें बता दें, इसके बाद हम आगे चलते हैं। जैसे कि लोएस में हम बता दें कि लोएस जो है वो आप लोग फिगर में यहाँ पर देख सकते हैं, लोएस किस आकृति का होता है, किसे लोएस कहते हैं। तो बाबू जो रेगिस्तान होता है, रेगिस्तान में क्या होता है, रेगिस्तान में ये होता है कि जो मिट्टी होती है, रेत होती है, वो इस तरह से फैल जाती है जैसे कि मान लीजिए भूसा बिछ जाता है, तो उसी प्रकार से ये भी फैल जाता है, तो उसको हम लोएस कहते हैं। ठीक है, आप लोग यहाँ पर फिगर में देख सकते हैं लोएस किसे कहते हैं। तो यहाँ पर लोएस में बात आती है, सबसे बड़ा लोएस, सबसे बड़ा लोएस है वो चीन में है। चीन का जो गोबी मरुस्थल है, गोबी मरुस्थल, वहां पर क्या है, सबसे बड़ा लोएस का मैदान, मरुस्थल। ठीक है, सबसे बड़ा ये क्या है, सबसे बड़ा लोएस का मैदान, सबसे बड़ा, सबसे यहाँ पर बड़ा क्या, लोएस का मैदान, लोएस का मैदान। अगर पूछा जाए सबसे बड़ा मरुस्थल, सबसे बड़ा मरुस्थल तो हो जाएगा सहारा मरुस्थल, लेकिन पूछा जाए सबसे बड़ा लोएस का मैदान तो क्या हो जाएगा, चीन का गोबी मरुस्थल। मरुस्थल किसे कह-, कहते हैं, जहाँ की मिट्टी मरी हुई होती है। मिट्टी क्या होती है, मरी हुई होती है, वहाँ को क्या कहते हैं, मरुस्थल कहते हैं। जहाँ पर पेड़ पौधे नहीं उगते हैं तो वहाँ पर मरुस्थल उसे कहेंगे जहाँ की मिट्टी मरी होती है। यहाँ पर पेड़ पौधे नहीं उगते हैं। मरुस्थल में सबसे बड़ा मरुस्थल हो जाएगा, वो होगा सहारा मरुस्थल। ठीक है, सहारा मरुस्थल, सहारा मरुस्थल ये है दुनिया का सबसे बड़ा, विश्व में सबसे बड़ा मरुस्थल। ठीक, ठीक है, विश्व में सबसे बड़ा, विश्व में सबसे बड़ा मरुस्थल हो जाएगा वो सहारा मरुस्थल हो जाएगा। लेकिन अगर पूछा जाए विश्व में सबसे बड़ा लोएस का मैदान तो हो जाएगा गोबी मरुस्थल। और एशिया में सबसे बड़ा मरुस्थल, एशिया में सबसे बड़ा मरुस्थल चीन का गोबी मरुस्थल। और भारत में दो ही मरुस्थल हैं, एक है थार, एक है लद्दाख। थार मरुस्थल में क्या होता है, लद्दाख मरुस्थल में क्या होता है, वो बर्फ का है, लेकिन जो थार वाला है वो रेगिस्तान है। तो रेगिस्तान में जो भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल हो जाएगा थार मरुस्थल। ठीक है, बड़ा हो जाएगा। यहाँ पर मरुस्थल के बारे में आप लोग क्लियर हुआ। ठीक है, आगे हम चलते हैं घर्षण के बारे में। हमने बताया था कल ही कि घर्षण किसे, किसे कहते हैं। जैसे कि हम जा रहे हैं मान लीजिए रास्ते में आराम से, ठीक है, हल्का चला, आधी आंधी नहीं चला, हवा चला, ठीक है, हवा हमारा बाल को बिगड़ा दिया, हवा हमारे बाल को बिगड़ा दिया। अब बिगड़ा दिया तो उसमें क्या करेंगे, तो उसमें क्या करेंगे बाबू कि वहां पर हवा द्वारा घर्षण लगा है हमारे बाल पर, तो उसको हम समझ सकते हैं कि इसका पावर कम रहेगा। जब हवा घर्षण लगाएंगी तो वहां पर उसका पावर कम रहेगा। वैसे तो घर्षण उसे कहते हैं जो दो वस्तुओं के बीच में लगता है, स्पर्श गति का विरोध करता है, लेकिन यहाँ पर घर्षण में हम लोग समझेंगे घर्षण उसे कहेंगे वायु द्वारा निर्मित स्थलाकृति में वहां इसका पावर कम रहेगा, तो यहाँ पर घर्षण का पावर कम रहेगा, वो ज्यादा पावरफुल नहीं रहेगा। जैसे हवा चली और हमारा बाल को बिगड़ा दी, वहां पर घर्षण लगेगा। तो अगर हम रास्ते में जा रहे हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं, आराम से हम जा रहे हैं, ठीक है, और आंधी चल गई, ठीक है, एकदम पूरा भयंकर आंधी, पूरा धूल कंकड़ और यहाँ पर जो है पन्नी सन्नी जो भी उड़ा सब उड़ा के लेके जा रही है, और रास्ते में हम जा रहे हैं और हमारे ऊपर पूरा लाके पटक दिया, हमारे ऊपर पूरा लाके पटक दिया और हम तो ढह जाएंगे उसी में। लेकिन वहां पर क्या होगा, वहां पर उसे कहेंगे अपघर्षण। ऐसा मतलब वहां पर घर्षण तो लगा, पन्नी सन्नी जो भी बटोरी उसमें घ-, घर्षण लगा, तो वहां पर घर्षण तो लगा लेकिन वहां की पावर जो है वो आधी थी, तो आंधी में हो जाएगा अपघर्षण, ठीक है, वहां पर उसका पावर ज्यादा रहता है, वहां पर अपघर्षण होगा। सन्निघर्षण किसे कहेंगे? सन्निघर्षण किसे कहेंगे? जैसे कि, आ, बॉन्डल बन गया, बॉन्डल के बाद जो है जो भी रहेगा उसमें, उसमें आपस में जो है घर्षण होगा, जो आपस में घर्षण होगा उसे हम सन्निघर्षण कहेंगे, ठीक है। यहाँ तक आप लोग क्लियर हो गया। छत्रशिला का फिगर आप लोग देख सकते हैं यहाँ साइड में, ठीक है, और इंसलबर्ग का फिगर देख सकते हैं, जुगेन और जालीदार शिला का भी फिगर देख सकते हैं। और इससे साथ साथ कुछ भी और था, जैसे कि इंसलबर्ग डाइकांटर, ठीक है, डाई कांटर ये छूट गया था। डाई कांटर होता है जो जुगेन से छोटा होता है या नीचे बैठ जाता है तो उसे डाई कांटर, पिछले की वीडियो में हमने बताया था डाई कांटर किसे कहते हैं, इन सब के बारे में बता दिया था, लेकिन हमने सोचा कि इन सब के बारे में थोड़ा-थोड़ा जो है क्लियर कर दें, ताकि जो है अगर आप लोग नए आए हैं तो वहाँ पर सबको क्लियर हो जाए। तो यहाँ पर हमने बताया ये फिगर छत्रशिला, इंसेलबर्ग और ज्यूगेन का फिगर यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, डाइकांटर और जालीदार शिला का भी देख सकते हैं। जालीदार शिला मतलब कि वहाँ पर ऐसा चट्टान जहाँ पर क्या होता है, जाली रहती है, उसमें छिद्र हो जाता है चट्टान में, उसको कहेंगे जालीदार शिला, ठीक है। अब देखिए आगे हम लोग अब आगे चलते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये है लोयस का मैदान, ठीक है, सॉरी, अब देखिए यहाँ पर ये है, मान लीजिए ये है लोयस का मैदान, ठीक है, लोयस का मैदान है ये। तो यहाँ पर जब हवाएं वहाँ पर तेजी से चलती हैं, वहाँ पर कोई रोकने वाला पेड़ पौधा या फिर घर दुआर होता ही नहीं, पूरा एकदम सन्नाटा और पूरा एकदम खुला, तो आराम से हवाएं जो है एकदम स्पीड से चलती हैं। तो वहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर अब हवाएं स्पीड से चलती हैं तो जहाँ जो है रेत ज़्यादा होगा और वहाँ पर ये हवाएं ऊपर से अगर प्रेशर मारेंगी, यहाँ पर अगर प्रेशर मारती हैं तो यहाँ पर ये गड्ढा कर देंगी, यहाँ पर ये गड्ढा कर देंगी, इस गड्ढे को कहेंगे वातरंध्र, ठीक है, इस गड्ढे को कहेंगे हम वातरंध्र, वातरंध्र, ठीक है, इस गड्ढे को हम कहेंगे वातरंध्र, ठीक है। अब इस गड्ढे को कर दी हैं, हवाएं कर दी हैं, तो हवाएं जब कर दी हैं तो इसका मटिया, इसका बालू कहीं ना कहीं उठा के फेंकेंगी, तो यहाँ पर इसका जो बालू रे होगा, यहाँ पर रेत होगा, इसको यहाँ पर उठा के फेंक देंगी, इसको यहाँ पर उठा के फेंक देंगी, पटक देंगी, तो यहाँ पर एक क्या बनेगा, एक टीला का निर्माण होगा, एक टीला का निर्माण होगा, जिसे कहेंगे बालू का स्तूप। ये है बालू का स्तूप। रेगिस्तान में मतलब कि मरुस्थल में अगर कोई गड्ढा हो जाता है तो उसे कहेंगे वातरंध्र, और अगर इस गड्ढा को जहाँ पर मतलब कि अगर कोई टीला बन जाता है तो उसे कहेंगे बालू का स्तूप, ठीक है। तो यहाँ पर यह है बालू का स्तूप। अगर हवाएं चली इस तरफ से, अगर हवाएं इस तरफ से चली और इसको बकोट दी, इसको बकोट दी और इसको पचका दी, ठीक है, इसको चंद्राकार आकृति बना दी, इसको ये क्या की चंद्राकार आकृति का निर्माण कर दी, तो उसको कहेंगे बरघान। इसको क्या कहेंगे बच्चा, बरघान। तो बरघान किसे कहेंगे कि अगर रेगिस्तान में, मरुस्थल में हवाएं किसी बालू के स्तूप को एक तरफ से काट दी तो उसे बरघान, और गड्ढा वातरंध्र, बालू का स्तूप बरघान, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब आगे देखते हैं हम लोग। रेगिस्तान में अगर यहाँ पर पानी आ गया, मतलब कि यहाँ पर अगर पानी आ गया, इस गड्ढे में भर गया, अगर झील बन गया, इस झील को कहेंगे वालसन झील। रेगिस्तान में बनने वाले झील को क्या कहते हैं? वालसन झील कहते हैं, ठीक है। वालसन झील कहाँ बनता है? तो मरुस्थल में, रेगिस्तान में, ठीक है। वालसन झील, इसी इसका एग्जाम्पल है annasagar झील, जो कि वालसन झील का एग्जाम्पल है। जहाँ कहाँ बनती है ये? ये बनती है मरुस्थल में, रेगिस्तान में, ठीक है। रेगिस्तान में बने झील को वालसन झील कहते हैं। अगर इसका पानी सूख गया, अगर इसका पानी वेपराइजेशन हो गया और ये तो सूख गया, अब जब सूख गया तो उसको कहेंगे प्लेया। अब ये जब सूख गया, सूखे झील को मान लीजिए यहाँ पर हम बना दे रहे हैं, ये बन गया, इसमें कुछ नहीं है, ठीक है, इसको कहेंगे प्लेया। इसको क्या कहेंगे? प्लेया। सूखे झील को कहेंगे प्लेया। अगर झील सूख गया तो उसको प्लेया, अगर पानी है तो वालसन झील। इसका एग्जाम्पल annasagar झील जो कि मरुस्थल में है और मरुस्थल के झील को कहेंगे वालसन झील। सूख गया तो प्लेया। अब बताइए नमक का स्रोत प्लेया, नमक का स्रोत प्लेया। अब जब ये सूख गया तो यहाँ पर नमक पाया जाएगा ना, तो नमक का स्रोत प्लेया, नमक का स्रोत प्लेया, ठीक है, नमक का स्रोत प्लेया। अब देखिए यहाँ पर हवाएं चली और गड्ढा कर दी, हवाएं चली और गड्ढा कर दी। गड्ढा को क्या कहेंगे? वातरंध्र। गड्ढा को कहेंगे वातरंध्र। और गड्ढा कर दी तो उसका मट्टी उठाकर इकट्ठा कर देंगी, उसका मट्टी उठाकर इकट्ठा कर देंगी। उस रेत को, उस टीले को क्या कहेंगे? उस टीले को कहेंगे बालू का स्तूप। अब इसको जो है हवाएं इस तरफ से चली और इसको काट दी, अंदर चंद्राकार बना दी, तो ये क्या बनेगा? इसको कहेंगे वरघान। इसको क्या कहेंगे? वरघान, ठीक है। और यहाँ पर रेगिस्तान में बने झील को, रेगिस्तान में बने झील को वालसन झील, रेगिस्तान में बने झील को वालसन झील। अगर झील सूख गया, अगर झील का पानी सूख गया तो प्लेया, अगर झील का पानी सूख गया तो प्लेया, ठीक है। अगर झील का पानी सूख गया तो प्लेया, ठीक है। यहाँ पर कौन सा झील है? annasagar झील है जो कि राजस्थान में है। annasagar झील किसका एग्जाम्पल है? तो वो किसका एग्जाम्पल है? वालसन झील का, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब हम आगे चलते हैं। अगर जो है ये टीला, ये टीला नहीं है बल्कि ये चट्टान है, इस तरह से ये चट्टान है, तो इसको कहेंगे भू स्तंभ, इसको कहेंगे भू स्तंभ। अगर मरुस्थल रेगिस्तान में कोई चट्टान एकदम सीना तान के खड़ा है, अकेले है, किसी का डर नहीं, तो उसको कहेंगे भू स्तंभ, ठीक है, इसको कहेंगे भू स्तंभ। अगर यही चट्टाने लाइन से इस तरह से कई चट्टाने आपस में लाइन से खड़ी हैं तो उसको कहेंगे yardang। किसको कहेंगे yardang? जब चट्टाने लाइन से भूस्तंभ लाइन से खड़ा होता है तो उसको कहेंगे यार डंग। अगर चट्टान अकेला है तो भूस्तंभ, अगर साथ में कई लोग हैं तो क्या कहेंगे उसे, यार डंग। ठीक है, यहाँ पर इसको आप लोग समझ सकते हैं। चलिए अब आज की क्लास इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।